हाथरस भगदड़ मामले को लेकर बहुजन समाज पार्टी की चीफ मायावती का बयान सामने आया है। पोस्ट शेयर करते हुए मायावती लोगों को बाबाओं के अंधविश्वास को पाखंडवाद के बहकावे में न आने की सलाह दी है। उन्होंने भोले बाबा और उनके जैसे बाकी बाबाओं के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। 6 जुलाई को सुबह मायावती ने अपने एक्स अकाउंट पर एक पोस्ट में लिखा, देश में गरीबों, दलितों और पीड़ितों को अपनी गरीबी और बाकी सभी दुखों को दूर करने के लिए हाथरस के भोले बाबा जैसे अनेकों और बाबाओं के अंधविश्वास और पाखंडवाद के बहकावे में आकर अपने दुख पीड़ा को और नहीं बढ़ाना चाहिए, यही सलाह है। उन लोगों को बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बताए हुए रास्तों पर चलकर सत्ता खुद अपने हाथों में लेकर अपनी तकदीर खुद बदलनी होगी। उन्हें अपनी पार्टी बीएसपी से ही जुड़ना होगा, तभी ये लोग हाथरस जैसे कांड से बच सकते हैं, जिसमें 121 लोगों की मौत हुई। ये मौत अति चिंताजनक है। हाथरस कांड में भोले बाबा समेत जो भी दोषी हैं, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। ऐसे अन्य और बाबाओं के खिलाफ भी कार्रवाई होनी जरूरी है। इस मामले में सरकार को अपने राजनीतिक स्वार्थ में ढीला नहीं पड़ना चाहिए, ताकि आगे लोगों को अपनी जान न गंवानी पड़े। बता दें कि यूपी पुलिस ने हाथरस मामले के मुख्य आरोपी देव प्रकाश मधुकर को दिल्ली के नजफगढ़ के एक अस्पताल से गिरफ्तार कर लिया है। देव प्रकाश मधुकर भोले बाबा का मुख्य सेवेदार भी है। पुलिस ने देव प्रकाश पर एक लाख का इनाम घोषित किया था। इससे पहले पुलिस ने छह लोगों को गिरफ्तार किया है। एफआईआर के मुताबिक धार्मिक सभा में दो दशमलव पाँच शून्य लाख से अधिक लोग शामिल हुए, जबकि प्रशासन ने अस्सी हजार लोगों के लिए अनुमति दी है। जबकि प्रशासन ने अस्सी हजार लोगों की अनुमति दी थी। एफआईआर में बताया गया है कि सत्संग आयोजकों ने सबूत छिपाए, बाबा के भक्तों के चप्पलें और अन्य सामान के पास के खेतों में फेंका। उन्होंने कार्यक्रम में आए लोगों की वास्तविक संख्या को छिपाने का भी प्रयास किया। हाथरस भगदड़ मामले को लेकर बहुजन समाज पार्टी की चीफ मायावती का बयान सामने आया है। पोस्ट शेयर करते हुए मायावती लोगों को बाबाओं के अंधविश्वास को पाखंडवाद के बहकावे में न आने की सलाह दी है। उन्होंने भोले बाबा और उनके जैसे बाकी बाबाओं के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। 6 जुलाई को सुबह मायावती ने अपने एक्स अकाउंट पर एक पोस्ट में लिखा, देश में गरीबों, दलितों और पीड़ितों को अपनी गरीबी और बाकी सभी दुखों को दूर करने के लिए हाथरस के भोले बाबा जैसे अनेकों और बाबाओं के अंधविश्वास और पाखंडवाद के बहकावे में आकर अपने दुख पीड़ा को और नहीं बढ़ाना चाहिए, यही सलाह है।
उन लोगों को बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बताए हुए रास्तों पर चलकर सत्ता खुद अपने हाथों में लेकर अपनी तकदीर खुद बदलनी होगी। उन्हें अपनी पार्टी बीएसपी से ही जुड़ना होगा, तभी ये लोग हाथरस जैसे कांड से बच सकते हैं, जिसमें 121 लोगों की मौत हुई। ये मौत अति चिंताजनक है। हाथरस कांड में भोले बाबा समेत जो भी दोषी हैं, उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होनी चाहिए। ऐसे अन्य और बाबाओं के खिलाफ भी कार्रवाई होनी जरूरी है। इस मामले में सरकार को अपने राजनीतिक स्वार्थ में ढीला नहीं पड़ना चाहिए, ताकि आगे लोगों को अपनी जान न गंवानी पड़े। बता दें कि यूपी पुलिस ने हाथरस मामले के मुख्य आरोपी देव प्रकाश मधुकर को दिल्ली के नजफगढ़ के एक अस्पताल से गिरफ्तार कर लिया है। देव प्रकाश मधुकर भोले बाबा का मुख्य सेवेदार भी है। पुलिस ने देव प्रकाश पर एक लाख का इनाम घोषित किया था। इससे पहले पुलिस ने छह लोगों को गिरफ्तार किया है। एफआईआर के मुताबिक धार्मिक सभा में दो दशमलव पाँच शून्य लाख से अधिक लोग शामिल हुए, जबकि प्रशासन ने अस्सी हजार लोगों के लिए अनुमति दी है। जबकि प्रशासन ने अस्सी हजार लोगों की अनुमति दी थी। एफआईआर में बताया गया है कि सत्संग आयोजकों ने सबूत छिपाए, बाबा के भक्तों के चप्पलें और अन्य सामान के पास के खेतों में फेंका। उन्होंने कार्यक्रम में आए लोगों की वास्तविक संख्या को छिपाने का भी प्रयास किया।